तो दोस्तों, काफ़ी दिन बाद एक बार फिर से भाई pc build का गदर सीन करने वाले और आज हमने मुलाकात करा रहे हैं आपसे यार i7 Processor के साथ। i7 प्लस यार 8 जीबी का GPU और ये सब कुछ पच्चीस हज़ार के अंदर। मात्र भाई और बोलो, और क्या चाहिए? ऑर्डर मारो, खत्म करो सीन आए। पूरी गेमिंग दिखाने वाले जी टी फाइव माइनक्राफ्ट ऐसी गेम सौ प्लस एफपीएस आप हैरान हो जाओगे। पच्चीस हज़ार के अंदर अगेन ये आपका बिल्ड रहेगा। सारे पार्ट्स हमने यार मॉडर्न टाइप के यूज़ करें। Again pc build full fun वाला सीन रहेगा। एक चीज़ मैं आपको क्लियर कट पहले ही बता देता हूँ भाई, यहाँ पे हमने जो Processor यूज़ करा है, ये थोड़ा ओल्ड है। अगर आप मॉडर्न Processor में जाना चाहते हो, वो आपको पसंद है तो आई बटन पे वीडियो देख सकते हो, उनके pc build मिल जाएँगे। बट इसकी परफॉर्मेंस आप कम नहीं है। अभी आपके सामने गेम्स चलाऊँगा ना, आप खुद हैरान हो जाओगे। बाकी आओ, सबसे पहले मैं आपको पार्ट्स बताता हूँ जो हम लोग यहाँ यूज़ कर रहे हैं। बिल्ड विल्ड करा जाएगा फुल फन यार गेमिंग वेमिंग टॉप क्लास होगी, क्या परफॉर्मेंस है, देखते हैं। आ जाओ भाई, आ जाओ। ठीक है दोस्तों, चलिए सबसे पहले मैं आपको पार्ट्स बता देता हूँ क्या क्या हम लोग यहाँ यूज़ करने वाले हैं। देखो अमेज़न से डायरेक्टली दिखाता हूँ। सबसे पहले अपना जो Processor आता है i7 हम लोग यूज़ कर रहे हैं बट ये फोर्थ जनरेशन है। और अगेन भाई, ये Processor ताबड़तोड़ है, अभी मैं हंड्रेड एफपीएस गेमिंग करके दिखाऊँगा आपको। बाकी हाँ ओल्ड है, ये चीज़ कंसीडर रखना। अगर आपको लेटेस्ट बिल्ड करने अभी के टाइम के तो आई बटन पे मिल जाएँगे। ये Processor भी डिसेंट है प्राइस भी देख सकते हो ओके रिपोर्ट के साथ आता है। सेकेंडरी इसके साथ भाई हम लोग यार जो आ, क्या, वो अपना Motherboard होगा भाई वो ही कुछ इस तरीके का वन वन फाइव ज़ीरो सॉकेट वाला यूज़ करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ तो मैंने एंड वैल्यू ये वाला जो आ रहा है इसका दिखा दिया। वैसे आप और सस्ते में भी ले सकते हो लाइक इससे दो हज़ार पाँच सौ के अंदर भी आ जाता है। सोचो कितना सस्ता हो जाएगा ये pc build. बट हाँ वो फिर आता है आपका जेब्रोनिक्स तो आपकी मर्ज़ी पे मैंने छोड़ दिया ये आपके ऊपर है। आगे बढ़ते हैं इसके अलावा हम लोग जो यहाँ पे एसएसडी यूज़ कर रहे हैं टू फिफ्टी सिक्स जीबी आप चाहो तो इसमें यार एनवीएमई भी यूज़ कर सकते हो स्लॉट मिल रखा है। बट यार साटा ठीक रहेगा बजट के हिसाब से स्टोरेज भी मिल जाएगी अपने को ठीक ठाक। और अगर आपको 512 में जाना है वो भी आप कर सकते हो, ज़्यादा पैसे नहीं बढ़ेंगे एज सच सात सौ रुपए बढ़ेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे मेजर चीज़ क्या है, यहाँ पे हमने यार ग्राफिक कार्ड यूज़ करा है जिससे पूरी गेमिंग परफॉर्मेंस नेक्स्ट लेवल चली जाएगी। तो ये रहा अपना ये आर एक्स फाइव एट्टी हमने यहाँ पे यूज़ करा है। अब देखो R X five eighty Amazon पे आपको सबसे सस्ता भी मिल रहा है, क्योंकि ये यार जो ग्राफिक कार्ड है ना, अगर आप ध्यान से देखोगे, ये देख रहे हो इसके आगे क्या है, ये गेमिंग करा सकते हैं प्रॉपर गेमिंग के लिए, बट ये क्या है इंपोर्ट वाले हैं। मतलब इंपोर्ट आप सिंपल मींस में समझ जाओ, चाइना में यार माइनिंग के लिए यूज़ हो रहे थे बट बंद हो गए आने के कारण माइनिंग, अब ये ग्राफिक कार्ड इंपोर्ट हो रहे हैं फॉर गेमिंग, तो इस कारण इतने सस्ते मिल रहे हैं। आठ जीबी का है, देख रहे हो, इसलिए डी डी आर फाइव सोच के देखो, ताबड़तोड़ गेमिंग आप कर सकते हो इस पर, अभी हम करके देखेंगे मजा आ जाएगा। ब्रांड में जाओगे लाइक आप समझ लो एस रॉक इन सब में जाओगे तो यही ग्राफिक कार्ड पंद्रह हजार का मिलेगा, तो वो फिर थोड़ा आप देख लेना, बाकी लोकल आप इतने में लपेट सकते हो। आगे बढ़ते हैं, इसके अलावा भाई रैम तो अपनी यार एट जीबी लगेगी, आप चाहो तो सिक्सटीन कर लेना, सबसे बेस्ट रहेगा। मैं एट यूज कर रहा हूँ बट सिक्सटीन मैं आपको प्रेफर करूंगा। इवन अपना डी डी आर थ्री है, यही सबसे अच्छी चीज नहीं है, मतलब डी डी आर फोर होती तो मजा ही आ जाता, बट चलो डी डी आर थ्री भी काफी कैपेबल है, अभी दिखाता हूं आपको। बट डी डी आर फोर का टाइम आ चुका है वही लगता है, बट एक रैम ही इसके अंदर कमजोर पक्ष नजर आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो अपना ये कैबिनेट मैंने आपको दिखा दिया, अगर आप किसी भाई को बहुत ही सस्ते में pc build करना है तो ऐसा कैबिनेट आप ले सकते हो, लाइट वाइट कुछ नहीं मिलेगी, हजार रुपए में लपेट सकते हो। और थोड़ा फैंसी पसंद है तो दो हजार तीन हजार में आपको ऐसे करके तीन आगे फैन एक पीछे फैन वाला भी मिल जाएगा, शीशे वाला, तो वो आप पे डिपेंड करता है, जितने पैसे बचाना चाहोगे इन सब चीजों पे बचा सकते हो। ओके आगे बढ़ते हैं। अब पावर सप्लाई के अंदर भाई देखो सिंपल है, आप अच्छी ब्रांड के लिए लोगे तो बहुत ही बढ़िया है।
आने को हज़ार रुपए की भी पावर सप्लाई आती है, उससे भी आपका पीसी चल जाएगा। ये तीन हज़ार की है, क्योंकि ये थोड़ा यार सर्टिफाइड वाली होती है, देख रहे हो? तो इस कारण है, आप चाहो तो दो हज़ार वाली भी ले सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। पावर सप्लाई मेजर यूनिट है, हो सके तो थोड़े पैसे लगा ही दिए तो क्या ही जा रहा है। ये पूरा मैंने आपको सिस्टम दिखा दिया। अब इसके आप ओवरऑल कॉस्टिंग करोगे तो ये आपको इसी प्राइस के अकॉर्डिंग मिल जाएगा, बीस के आसपास का। तो आप पच्चीस मान लो, बीस से पच्चीस की रेंज में रहेगा, क्योंकि ग्राफिक कार्ड ही अपना सबसे महँगा दस हज़ार का। उसके बाद सारे पार्ट आपने आराम से भाई पंद्रह के अंदर ही होंगे मतलब ट्वेंटी थ्री थाउज़ेंड के आसपास का रहेगा। अब यही पीसी आप चाहो तो हमारी वेबसाइट से भी परचेज कर सकते हो, हमारी वेबसाइट पे घर पे आपके पहुँच जाएगा। अब एक चीज़ आप नोटिस करना, हमारी वेबसाइट पे पहुंचोगे ना तो यहाँ पे आप क्या करना GPU वाले सेक्शन में या नो GPU कर देना, ठीक है? क्योंकि ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि हम यहाँ पे यार वेबसाइट पे तो R X five fifty provide कर रहे हैं, वो इसके हिसाब से नहीं, आप नो GPU करके अमेज़न से आप परचेज कर लेना ये आर एक्स फाइव एटी, तो एक नंबर बिल्ट हो जाएगा आपका, समझ गए? क्योंकि R X five eighty Amazon पे ही सबसे सस्ता मिल रहा है भाई, मैंने देखा बहुत पता किया, बट ये सही है, ठीक है। हमारी बाकी पार्ट्स आप यहाँ से ले सकते हो, आप चाहो अमेज़न से, जहाँ से भी मन, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी आओ pc build करते हैं। ठीक है दोस्तों, सामग्री लेके यहाँ पे यार पधार चुके हैं और ये अपने सेटअप पे आ गए। Motherboard लीजिए सर, GPU लीजिए और रैम भी आप रखिए यार, साथ में एनवीएमई को आप भूल नहीं सकते हैं और ये अपना मेन Processor भी आ गया। तो ये पूरा सिस्टम अपना रहने वाला है जो जबरदस्त होगा भाई सीन। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। अब सबसे पहले अगर हम लोग जूम मारे तो भाई जूम जूम करके यहाँ पे अपना मेजर यार Motherboard आ चुका है। साथ ही साथ अगर मैं आपको Processor दिखा दूं तो here you can see ये अपना i7 फोर्थ जनरेशन है और ये आज के टाइम पे आपको चार पांच हजार का Processor मिलेगा, तो इसको आप हल्कू नहीं समझ सकते हो, महंगा तो है थोड़ा। तो बस मैं ये स्लॉट ओपन कर लेता हूँ। इसका Motherboard आता है एच एट वन करके, एल जी ए वन कौन सा है वन वन फाइव जीरो में ये सपोर्टेड करता है। और अगेन ये तो यार सबसे इजी काम है, शायद आप लोग अच्छे से जानते ही होंगे। ये हमें यहाँ पे Processor के अंदर ये वाली, यस यार ये येलो चीज दिख रही है आपको, इसको सेम आपको यार Motherboard की ये वाली चीज से मैच कर देना है और ये इस तरीके से बढ़िया तरीके से सेट करना सर, पिन विन मतलब डैमेज कर देना सर। और ये लीजिए इसको मैंने कर दिया यहाँ पे परफेक्ट। साथ में थोड़ा थर्मल पेस्ट भी अप्लाई करेंगे क्योंकि ताकि यार थोड़ा सा कूल इनफ रहे अपना सिस्टम, कहीं यार इसको कूलिंग ना मिल पाए तो दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ थोड़ा थर्मल पेस्ट बनता है। दोस्तों एक सीन मैं आपको बताता हूँ, इसके साथ आपको बहुत घटिया सा फैन मिलेगा। वैसे अगर परचेज करने जाओगे खरीदते हो, मेरे पास यहाँ पे एक चॉकलेटी फैन पड़ा हुआ था, ये काफी लोगों को पसंद आया था भाई, इंसेन फैन है ये। तो ये वैसे टेंथ और इलेवंथ जनरेशन Processor लोगे ना इंटेल का तब मिलता है, बट मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ताकि थोड़ा लुक बढ़िया मिल पाए। तो अगेन मैं इसको यार फटाफट से इंस्टॉल मार देता हूँ। फैन लगाने भाई सुपर ईजी है, बस क्लिप दबानी है और ये लग गए फैन परफेक्ट। एक बार हम लोग चेक भी कर लेते हैं और सब कुछ टेन टू टेन सेट हो चुका है। साथ ही साथ आप ध्यान से देखो तो here you can notice CPU fan यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। हमेशा ये ऊपर की साइड में ही आपको स्लॉट मिलता है। ये स्लॉट में मैं बस ये फैन वाली तार को ले जाऊंगा, सिंपल भाई इसको झटकेदार तरीके से यहाँ पे कनेक्ट मार दूंगा। और इसी के साथ अपना भाई सीपीयू तो ताबड़तोड़ तरीके से रेडी हो गया। अब रैम की बारी, तो एक स्लॉट ओपन कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं एक रैम अभी इंस्टॉल कर रहा हूँ। वैसे मैं आपको प्रेफर करूंगा भाई डी डी आर थ्री अगर लगा रहे हो ना तो कम से कम भी दो लगा लेना। यहाँ देख सकते हो एट जीबी लगा रहा हूँ क्योंकि डी डी आर थ्री यार अब ओल्ड हो गई है। अगर इसी Motherboard में D D R four slot होता ना तो सुपर कूल हो जाता, बट एज सच है नहीं। तो हमें यार, क्योंकि यार ये Processor ही सपोर्ट नहीं करता है ना, तो ये मैंने इसको क्लिप लगा दी। तो एक रैम इंस्टॉल हो गई, ऐसी एक और जरूर कर लेना, मैं यहाँ पे कर नहीं रहा हूँ बट चलो चल जाएगा अपना। तो अब ये अपना सिस्टम पूरा सेट हो गया। बात है स्टोरेज की, तो यहाँ पे हम लोग यार देखो दोस्तों जो यूज करने वाले हैं ना इस Motherboard के साथ, ये अपनी एनवीएमई एसएसडी यहाँ पे आने वाली है। तो अगेन इसमें आपको स्लॉट मिल जाता है एनवीएमई का, here you can notice, yes देखो ये रहा, ठीक है। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, इस एनवीएमई को यहाँ पे प्लग इट कर देंगे और ये लगा दिया, सिंपल सीन सपाटा। और ये हमने यहाँ पे, ये हमने यहाँ पे स्क्रू भी कस दिया सर टॉप क्लास तरीके से, और एसएसडी भी अपनी इंस्टॉल हो गई। और इसी के साथ मोस्टली देखा जाए तो हमारा Motherboard का सारा काम निपट गया है सर। और यहाँ पे यार सीन डन हो गया। इसके अलावा मैंने यहाँ पे कैबिनेट पहले से ही रेडी कर लिया। कैबिनेट में हमने यहाँ पे पावर सप्लाई इंस्टॉल मार दिया। अगेन यार फैन वाला साइड जो पावर सप्लाई का होगा वो नीचे के साइड रहेगा और आराम से आप इंस्टॉल कर सकते हो। स्क्रू जो होते हैं ये आपको यार पावर सप्लाई के बॉक्स में ही मिल जाएंगे, तो परफेक्ट तरीके से इसको स्क्रू अप कर देना। बाकी बात रही वायर्स की, ये, ये मैं आपको एक बार बता देता हूँ फटाफट, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे अपनी पावर सप्लाई सेट हो चुकी है, साथ ही साथ सिस्टम आप देख सकते हो कैपेबल लग रहा है सर। अब देखो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, सिंपल इसको घुमाऊंगा और यहाँ पे आप देख सकते हो ये एकदम भाई भरपूर इतनी सारे तारें दिख जाएगी आपको। ये सब यार पावर सप्लाई की तारें हैं, बिल्कुल घबराना नहीं है, बिल्कुल आराम से काम हो जाएगा। देखो पावर सप्लाई की तारों के अलावा देखो फ्रंट के जितने कनेक्शन होते हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये ऑन ऑफ वाले बटन, एलईडी हो गया, यूएसबी हो गया, इन सब के भी पोर्ट होते हैं। तो ये तार देखो यहाँ से निकल रही है और ये जितनी तारें हैं ना ये फ्रंट वाली देखो ये अलग अलग से ही रहेगा भाई, इतना बड़ा गुच्छा। तो इनको क्या करना है, आपको नीचे से निकाल देना है, ये जो पोर्शन है ना यहाँ से, ठीक है, इसको यहाँ से आप नीचे से निकाल देना, अभी मैंने करा नहीं है, ठीक है, यहाँ से मैंने निकाल दिया। और अगर आपको दिखाऊं तो हेयर you can see यहाँ पे ये सब आ गए, ये इनकी तारें यार यहीं पे लगेगी, तो यहाँ पे निकाल दिया, हो गया ये काम। तो हम लोग मेजर चीज करते हैं तो पावर सप्लाई की आपको सारी केबल उठा लेनी है और इसमें से सबसे हेल्दी और मोटी तगड़ी वाली केबल ढूंढनी है जो आपको कुछ इस प्रकार की दिखेगी। Motherboard को पावर देने वाली केबल है सर, तो इज्जत जरूर दीजिएगा इसे। और इसको आपको यार कभी भी इधर से ही निकालना है, ये देख रहे हो ये पॉइंट यहाँ से निकाल देता हूँ। एक बार Motherboard को दे दिया आपने पावर, उसके अलावा अब नेक्स्ट आता है अपना सीपीयू को पावर देने के लिए। तो अगेन आपको यार केबल जब ढूंढोगे तो पावर सप्लाई में से एक ऐसी केबल मिलेगी, इस पे सीपीयू भी लिखा हो सकता है और वरना अगर ऐसी आपको मिल जाएगी तो इसको कहाँ से निकालना है, अगेन यार सीपीयू की जो जगह होती है यहाँ पे, तो यहाँ से आप इसको निकाल दो और बेस्ट यार सूटेड रहेगा बेस्ट। एंड हम लोग यहाँ पे GPU यूज करने वाले हैं और उसको भी एक्सटर्नल पावर चाहिए, मतलब अपना यार GPU जो है काफी कैपेबल वाला है। तो यहाँ पे आप देखो मैंने एक यार GPU की तार निकाल दिया, इस पे ध्यान से देखोगे तो पीसीआई लिखा है, तो पीसीआई जिस पे भी लिखा रहता है ये GPU को ही पावर देने के लिए होता है और GPU अपना यार इस साइड में कहीं लगता है। तो जहां से आपने यार ये निकाली थी ना अपनी Motherboard वाली, वहीं से आप इसको भी निकाल दो, काम हो जाएगा आपको। ये भी हमने सेट कर दिया। अब देखो अब इसके अलावा जितने भी पावर सप्लाई की वायर होती है ना, ये सब आपके एसएसडी हार्ड ड्राइव हो गया या कोई और चीज को पावर देने के लिए रहता है। तो हमारे पास हार्ड ड्राइव एसएसडी तो हम लोग लगा नहीं रहे, एनवीएमई यूज करेंगे तो जरूरत नहीं पड़ेगी। बट हाँ अब आप देखो तो कैबिनेट में आपको पंखे मिलते हैं, ये देख रहे हो आगे आपको तीन पंखे, एक पंखा पीछे मिलता है।
इनको भी तो कहीं से पावर दोगे तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये सारी कैबिनेट की जो फ़ैन है ना तो देखो इससे कनेक्टेड है और यहाँ से अगर हम पावर दे देंगे तो सारे फ़ैन ऑन हो जाएँगे। तो अगेन जो रेस्ट ऑफ़ वायर्स बची थी अपनी पावर सप्लाई की, उसमें से मैंने इसके सुइटेबल भाई ये वाला कनेक्टर ढूंढ लिया और इस कनेक्टर को मैं यहाँ यहाँ पे लगा भी देता हूँ। सर, इसी के साथ सेट हो गया। तो हमारा जब पीसी चलेगा तो सारे फ़ैन भी चल जाएँगे। बाकी वायर को आप यार अंदर घुसेड़ के यहाँ पे अंदर रख दो, बेस्ट रहेगा और हमारा काम डन हो गया। अब आओ Motherboard इंस्टॉल करते हैं। बाकी दोस्तों सब कुछ सेट करके यहाँ पे हमने कैबिनेट भी यहाँ पे लाके आपके सामने बिछा दिया है। सारी वायर वायर देख सकते हो, पूरी तरीके से मैनेज है और ये अपना शेप आ गया। अब सबसे पहले Motherboard इसमें बिछाने से पहले भाई आयो शील्ड, ये Motherboard के बॉक्स में आपको मिलेगा, ये पीछे शील्ड रहती है, इसमें जो तीन चीजें ये नीचे जाएगी और इसको परफेक्ट तरीके से यहाँ पे मैं सेट कर देता हूँ। अगेन वैसे आप देखोगे ना तो ये कैबिनेट बहुत बड़े अच्छे Motherboard के लिए है। अगर आपके पास वैसा हेल्दी टाइप का Motherboard है तो बढ़िया, बट चलो अपने क्या है ना लाइट वाइट का सिस्टम चाहिए था तो ये चल जाएगा। तो बस देख रहे हो कितना छोटा सा लग रहा है इस कंप्यूटर को, है ना। तो अगेन आप चाहो तो भाई एक छोटा मोटा केस भी ले सकते हो, वो भी चल जाएगा, बट ये हमने मोर देन इनफ ले लिया। अब तो क्लियर है, अब तो आप सबको पता ही है, एक बार ये इंस्टॉल हो गया तो हम स्क्रू अप कर देते हैं, चार स्क्रू कम से कम कर देने आपको। ये मैंने भाई साहब एक स्क्रू आपका यहाँ पे कस दिया है बढ़िया तरीके से। दोस्तों एक स्क्रू तो अपना यार क्लास तरीके से मैंने यहाँ पे लगा दिया। सेम टू सेम हमें यार चारों कोने पे एक एक लगा देने, तो फटाफट कर देता हूँ ये मैं। आगे एक बार भाई स्क्रू अप कर लिया ना, आपका pc build ऑलमोस्ट डन हो गया। सही बताऊं तो बस हमें वायर्स लगानी है, जो दो चार मिनट का काम है। सबसे पहले आप लोग जानते ही हो ये अपना Motherboard को पावर देने वाली वायर है और इसको हमने केबल अभी निकाली थी ये Motherboard को, देख रहे हो हेल्दी वाली, इसको बस यहाँ पे आपको बढ़िया तरीके से लगा देना है। परफेक्ट लगाना यार, वरना ये पीसी चलेगा ही नहीं अगर सही से नहीं लगा। ये तो अपनी लग गई है। इसके अलावा दोस्तों हमें सीपीयू को भी तो पावर देनी है, तो सीपीयू को पावर देने का काम आप लोग समझ गए हो। ये देखो यहाँ पे है, ये सीपीयू को पावर देने के लिए, और केबल हमने ऊपर से निकाली थी, तो बस मैं इसको परफेक्ट तरीके से यहाँ पे कर देता हूँ सेट। लीजिए सर ये भी अपना डन हो गया। ये दोनों हमारे को यार वायर का बेसिकली काम था। अब बची बस ये GPU की वायर। ये तो जब हम लोग GPU लास्ट में लगाएंगे ना, यहाँ पे ये वाला स्लॉट है अपना एक्स सिक्सटीन, इसमें जब लगाएंगे ना तब ये वायर लगा लेंगे। अभी हमें करना क्या है, इतना काम हमारा डन हो गया ना, अब बस यार फ्रंट के कनेक्शन लगाने हैं। उसके लिए भाई आपको सारे पोर्ट यहाँ पे मिलेंगे नीचे के साइड वाला एरिया में, और जो हमने यार नीचे से केबल नहीं निकाली थी ये सब, इसको प्रॉपर तरीके से अब हमें लगाना है। लाइक सबसे पहले आपको एच डी ऑडियो वाली एक केबल मिलेगी, इसको एच डी ऑडियो वाले में एकदम बढ़िया से लगा दो। फिर यूएसबी वाली मिलेगी, ये यूएसबी के आप लोग को सर्च करना है, आपके Motherboard में अलग अलग जगह भी हो सकता है, बट बेसिकली नीचे के साइड में ही होगा, तो वहां पे यूएसबी में लग गया। अब टाइप वैसे तो इस Motherboard में भाई यूएसबी 3.0 है नहीं, ये मैं किसी और का दिखा रहा हूँ तो इस कारण आपको शो कर रहा है, बट अगर होता है किसी भी Motherboard में तो इसका भी स्लॉट हो जाता है। ये बात रही यार फ्रंट के कनेक्शन से, जिससे पीसी स्टार्ट होता है, इसके लिए मैनुअल पढ़ लो, और ये सबसे राइट साइड में आपके जो होते हैं वही स्पॉट होता है, तो वहां से परफेक्ट मैनुअल से देख के करना तो बेस्ट रहेगा। ये दोस्तों एक बार फ्रंट के कनेक्शन लग गए तो बात डन रही। ये स्लॉट आपको ओपन कर लेना है, GPU वाला GPU लेके आ जाना है अपना आर एक्स फाइव एट्टी है, एट जी बी का भाई ये GPU है, तो इसको परफेक्ट तरीके से मैं यहाँ पे देख रहे हो सेट कर दिया सर। इसमें हमने यार i7 के साथ आर एक्स फाइव फिफ्टी भी किया था ना ट्राई, तो वो इतना बढ़िया नहीं था, मतलब वो भी एक अच्छा ग्राफिक कार्ड था, बट ये इसके लिए यार मेरे को लगता है सुटेबल रहेगा। लेट्स सी यार, वो तो अभी रिजल्ट में पता चलेगा। बाकी ये देखो ये GPU इंस्टॉल हो गया, यहाँ मैंने इसको स्क्रू अप भी कर दिया हल्का फुल्का, बाकी आप अच्छे से कर देना। और साथ ही साथ अब इसको पावर देनी है, ये GPU को पावर चाहिए। तो अगेन हमने पीसीआई वाली तो केबल निकाली थी जिसपे पीसीआई लिखा था, तो बस ये केबल को लेना है सर और यहाँ पे कर देना है कनेक्ट, और इसी के साथ GPU भी अपना रेडी हो गया। और इसी के साथ भाई pc build डन हो गया। आओ अब इसे रन वन करते हैं, सारे केबल वेबल तो हो गए, सबको सेट कर देना, पैनल वैनल लगा देना। अब इसी के साथ भाई सारा सीन यहाँ पे डन हो गया है। अब बस कुछ नहीं करना, बस पैनल वैनल लगा के रेडी करता हूँ और आओ इस पे यार रन करके देखते हैं। ठीक है दोस्तों, सिस्टम अपना पूरी तरीके से रेडी है, यहाँ मैंने सब कुछ सेट कर दिया, साथ में डेस्कटॉप पर मॉनिटर भी बना दिया यार कनेक्ट। अब यहाँ पे मैं इसको करने जा रहा हूँ power on. Here you can see the result sir, the amazing look is coming around. You can notice the GPU is working fine and another level of यार Processor जिसपे हमने फैन लगा दिया अलग लेवल का। और यार बाकी सब सिस्टम सेट है। और यहाँ आप देख सकते हो डिस्प्ले भी आ गया, जेब्रोनिक्स हमने Motherboard यूज करा, आप और चाहो अच्छी कंपनी में भी जा सकते हो। अगेन इन्वेस्टमेंट जितना उतना बढ़िया रिटर्न, वही वाली बात है <laughs> रिटर्न तो क्या, बट हाँ इसमें देखो विंडोज आपकी डायरेक्टली चल जाएगी। ठीक है, अब इसका पीछे रीजन क्या है, ये जो मैंने इसमें एनवीएमई लगाई ना, इसमें विंडोज इंस्टॉल थी। अगर आप चाहो तो आई बटन पे आपको टेन और इलेवन दोनों की वीडियो मिल जाएगी, जो चाहो वो इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी ये मैंने यहाँ पे यार सबसे पहले विंडोज़ को ओपन करता हूँ सर। ठीक है, विंडोज़ भी चल चुकी है, साथ में यहाँ पे ये अभी हम लोग ऐप वेब भी टेस्ट करेंगे, पर मैं आपको बेसिक एक बार यार इसके स्पेक्स दिखा देता हूँ क्या सिस्टम में अपने को मिल रहा है, ताकि आपको क्लियर रहे। देखो इस सिस्टम में ना सब कुछ बेस्ट है, बस इसमें डी डी आर थ्री टाइप की एट जी बी रैम है ना, इसने फुल गड़बड़ी मचा रखी है। बाकी चलो वो भी हम लोग काम चला ही लेंगे। स्टीम भाई हटना जरा। यहाँ पे देखो आई सेवन फोर्थ जनरेशन हमने यूज़ करा है, चार पाँच साढ़े चार हज़ार का Processor है। डिस्प्ले में अगर देखोगे तो आर एक्स फाइव एट्टी। अब काफ़ी लोग बोलेंगे ये भाई बॉटल नेक तो नहीं करेगा, मुझे नहीं लगता सर, देखते हैं वो तो अभी रिजल्ट पता चल ही जाएगा। आर एक्स फाइव फिफ्टी के साथ तो बहुत बढ़िया से वर्क कर गया था, मुझे लगता है कर जाएगा बढ़िया। बाकी दोस्तों ये कंप्लीटली यार pc build का अपना सीन था, मजा तो आ ही गया होगा, फुल फन रहा है। इसके अलावा पीसी मैंने आपको चला के भी दिखा दिया। अब सिंपल यार चीजों पे बात कर लेते हैं, मजा अब आएगा, लिटरली बता रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हो, ये GPU का है। अगेन यार देखो सीपीयू अपना इतना खतरनाक भी नहीं है कि मैं सीपीयू का यहाँ पे प्रोफाइल टेस्ट करूं, तो GPU को आप देख सकते हो यहाँ पे स्कोर आपके सामने आ चुका है। अब बाकी बात रही भाई इस पे अगर आप बेसिक काम करना चाहते हो अपने डेली बेसिस के, लाइक वीडियो वॉचिंग हो गया, वेबसाइट सर्फिंग हो गया, या इवन वर्ड एक्सेल पीडीएफ चलाना चाहते हो, क्योंकि देखो आपने इस पे यार पच्चीस हजार के आसपास पैसे खर्च करे, तो उस हिसाब से देखा जाए तो ये बेसिक काम में भी बिल्कुल फाइन इनफ है, आप आराम से इसके ऊपर ये सारी चीजें रन कर सकते हो। और यह मैंने आपके सामने स्क्रीन पे दिखा दिया भाई, कोई भी नहीं दिक्कत आती, फ्लुएंट चलता है। इवन आप फोटोशॉप भी चला लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो प्रीमियर प्रो में एक्सपोर्ट में आपको टाइम जरूर लगेगा, क्योंकि Processor आपका अगेन यार, क्योंकि उसमें मेजर यार Processor पावर चाहिए होती है। अब Processor आपका थोड़ा सा ओल्ड तो है, ये तो मैं मानूंगा। आज के टाइम पे भाई कहां कहां हम लोग थर्टीन फोर्टीन जनरेशन के आसपास है और ये फोर्थ का है, तो ये चीज तो आप देखो तो वहां पे आपको थोड़ा एक्सपोर्ट में टाइम लगता हुआ दिख जाएगा। बाकी नॉर्मल बताओ, नॉर्मल काम अगर वर्ड एक्सेल ये सब चलाना है फॉर स्टूडेंट पर्पज, तो ये बीस पच्चीस हजार के अंदर एक GPU का खतरनाक बिल्ड हो सकता है। बाकी अब मैं आपको यार गेमिंग करके दिखाता हूँ, इसके बाद तो आप शॉकिंग रह जाओगे कि ऐसा भी हो सकता था क्या। तो ये लीजिए सर, सबसे पहली गेम हमारी यहाँ पे जी टी ए फाइव चला दी है मैंने।
अगेन आप ग्राफिक्स यहाँ पे नोटिस करो, सारी गेम्स में 1080p at very high settings चला रहा हूँ सर, उससे नीचे बात ही नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहली गेम जो मैं यहाँ पे चला रहा हूँ, गेम नोटिस कर सकते हो क्या फाइन चल रही है सर, इससे बेहतरीन और क्या ही चलाओगे, वही वाली बात आ जाती है। मतलब प्रॉपर आपकी जितनी फंक्शनिंग रहती है, गेम स्मूथनेस के साथ चल रही है और 60 प्लस एफपीएस मिल रहे हैं। अगेन हमने भाई आई फाइव टेंथ जनरेशन पे भी गेम टेस्ट करी थी, वहाँ मिल रहे थे 100 120 एफपीएस, बट यहाँ पे भी कम नहीं है, साठ सत्तर अस्सी की रेंज में एफपीएस आ रहे हैं जो काफी फाइन रहते हैं। और ये रिजल्ट है सर, मेरे को तो यार प्रॉपर फन आ गया इसको देख के, ये लग रहा है कि हाँ कोई जोशीला पीसी है ऐसा बनाया हमने। मेन इसमें यार ग्राफिक कार्ड ने बहुत अच्छा रोल प्ले करा है। सेकंड गेम जो मैंने ट्राई करी डेविल मेकर है, ये भी एकदम फैंटास्टिक गेम है, मेरी पसंद की गेम है। अगेन इसमें आप नोटिस करो भाई 100 प्लस एफपीएस आ रहे हैं। मैं खुद सोच के हैरान हूं भाई, आई सेवन फोर्थ जनरेशन को एक अच्छे GPU के साथ पेयर करने के बाद देख सकते हो रिजल्ट आपके सामने। मॉडर्न गेम्स में आती है ये डेविल मे क्राई 5 तो अपनी, तो वहां पे भी आपको 100 प्लस एफपीएस आराम से मिल रहे हैं। प्लस मैं बोल रहा हूं वो भी नहीं 100 से कम, प्लस सोच लो, और आपके सामने रिजल्ट है। अगेन नेक्स्ट गेम मैंने यहाँ पे कंट्रोल चलाई, कंट्रोल एक हैवी गेम है, तब भी यहाँ 30 से नीचे तो एफपीएस गए नहीं, एक कंसिस्टेंट मेंटेन रहे, ये चीज देख के अच्छा लगा, क्योंकि यार नॉर्मल ये जो गेम है हैवी है, इसके लिए एक अच्छा खासा और ग्राफिक कार्ड Processor हो तो बहुत बढ़िया एफपीएस आ सकते हैं, बट इसके अंदर भी अपने को 30 के आसपास एफपीएस मिल रहे थे कंसिस्टेंट, तो वो चीज देख के यार फील फन फन गलत गलत एकदम यार सीन गलत ही क्रिएट कर रखा है आई सेवन ने। बाकी नेक्स्ट मैंने माइनक्राफ्ट टेस्ट करी, इसमें भी हमने 8 चक्स के आसपास सेटिंग्स रखी थी, बट मैंने एक चीज नोटिस करी, यहाँ 300 200 एफपीएस तो आ रहे हैं, कभी कभार फ्रेम ड्रॉप हो रहे थे, हल्के फल्के एकदम शटर टाइप के पता चल रहे थे, तो अगर आप और चक्स कम कर दो तो और बेस्ट रहेगा। बाकी देखा जाए तो ओवरऑल भाई गेमिंग परफॉर्मेंस पर आप क्या बोलना चाहोगे कमेंट में बताना। थोड़ा सा मैं हक्का बक्का रह गया क्योंकि मेरे को भी इतनी उम्मीद नहीं थी इस Processor से इस GPU के साथ, बट हाँ कमाल तो हो ही रखा है, देख ही सकते हो। तो ये एक यार पच्चीस तेईस हजार के आसपास का एक ऐसा बिल्ड हमने कर दिया जहां GPU लगाया आठ जीबी का और ताबड़तोड़ गेमिंग हो रही है। तो कैसा लगा बताना कमेंट में। बाकी चलो इस वीडियो में इतना ही, अगर पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।